शुरू करें। Hello friends, very good evening, how are you, कैसे आप सब? मैं मोहित एक बार फिर आप सभी का आपके अपने परिवार Exampur पर हार्दिक स्वागत करता हूं। हम Exampur कलम से क्रांति की ओर। प्यारे दोस्तों कैसे आप सब, बता दीजिए जल्दी से, त्योहार कैसा मन रहा है, दिवाली मजा आ रहा है ना घर पे? भाई साहब मैं भी आपके साथ ही हूँ और इस वीडियो को जरूर देख रहा हूँ प्यारे दोस्तों। तो जल्दी से बताइए अच्छा लग रहा है कि नहीं? मिलके सभी लोग एक बार शेयर करिए वीडियो को दबा के, ताकि जैसे पहले वाली क्लास हुई ना, मस्त वाली क्लास, भाई साहब एक एक चीज क्लियर कर देता हूं। मैं बता रहा हूं, दोबारा आप अगर वीडियो देख लेंगे तो भाई साहब एक क्वेश्चन नहीं बचेगा, हर क्वेश्चन समझा के चलता हूं अच्छे से, जल्दबाजी कुछ भी नहीं है, सारी चीजों को लेके चलेंगे, समझ के चलेंगे, ठीक है। चलिए तो प्यारे दोस्तों जो क्वेश्चन कल होमवर्क दिए थे उसी के साथ आगे बढ़ते हैं। मैं लगवा रहा हूं आपको मॉक टेस्ट, आज तीसरे नंबर का मॉक टेस्ट है प्यारे दोस्तों, और ये मॉक टेस्ट आपके एग्जाम के हिसाब से मैंने बनाया है, तो उसी हिसाब से क्वेश्चन लिए है जो एग्जाम में आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो शुरू करें आज की क्लास। चलिए, तो जिसने अभी तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। क्वेश्चन लगाते हैं आपकी स्क्रीन पे, वन टू थ्री, चलिएगा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया, जल्दी से क्वेश्चन का आंसर करिए, जल्दी से आंसर करिए भाई मिलके। देखिए, एक आदमी सत्रह सौ रुपये अपने बेटों में इस तरह बांटता है कि यदि उनके हिस्सों को क्रम से पांच रुपये, सात रुपये और आठ रुपये बढ़ा दिया जाए तो उनको मिलने वाली राशि का अनुपात तीन चार पांच हो जाता है, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपसे पूछा जा रहा है, तो जल्दी से आंसर करें, मैं देखना चाहूंगा किसका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, ठीक है। चलते हैं। तो भाई आपको पता है मूल राशि तो थी सत्रह सौ अस्सी रुपया। अब वो कहता है कि भाई अगर पहले को पांच और दे दूं अपने हिसाब से, जितनी मेरी औकात नहीं है उससे बढ़ के अगर मैं देना चाहूं, पांच दे दूं, सात दे दूं, आठ दे दूं, तो आपके हिसाब से चीजें क्या हो जाएगी? तो आप कहोगे सर अनुपात में हो जाएगी ए के पास तीन, बी के पास चार और सी के पास में पांच, तीन चार पांच। टोटल धन कितना हो गया? कितना हो गया? बारह यूनिट। प्यारे दोस्तों कितने यूनिट? बारह यूनिट। जबकि हमारे हिसाब से कितना बनेगा? सत्रह सौ अस्सी थे, सत्रह सौ अस्सी टोटल कितना था? सत्रह सौ अस्सी था। कितना था? सत्रह सौ अस्सी। मैं यहां कहीं साइड में लिख देता हूं, ठीक है, यहां पे लिखता हूं सत्रह सौ अस्सी तो था भाई। ए को कितना रुपया दिया? पांच, पांच दिया, दूसरे को सात दिया, अपनी औकात से फालतू काम कर रहा है भाई साहब, मर के मानेगा ये, ठीक है। सात दिया, आठ दिया, कर्ज ले रहा है भाई, क्या करे। सात और पांच बारह आठ बीस, सत्रह सौ अस्सी में बीस जोड़ेंगे तो ये किसके बराबर हुआ, अठारह सौ के बराबर। कितना गुना हो जाएगा प्यारे दोस्तों, आई थिंक डेढ़ सौ गुना। बारह से भाग देंगे इसको तो कितना आएगा, डेढ़ सौ। तो प्यारे दोस्तों अब मुझे बता दीजिए इसके पास में कितना धन है, डेढ़ सौ का तीन गुना साढ़े चार सौ, इसके पास कितना है डेढ़ सौ का चार गुना छह सौ, इसके पास डेढ़ सौ का साढ़े सात सौ। तो देखिएगा हमारे इसको साढ़े चार सौ है, इसके पास छह सौ है, इसके पास साढ़े सात सौ है। आपसे पूछा गया तीनों को मिलने वाली राशि ज्ञात कीजिए। तो प्यारे दोस्तों ये राशि तो जब है जब अपनी औकात से फालतू वो बात कर रहा था, ठीक है, जितनी उसकी है नहीं उससे ज्यादा वो बात कर रहा था। एक, एक तरीके से इमेजिनेशन थी कि ऐसा करूं तो ऐसा हो जाएगा। भाई हर एक की इच्छा होती है कि मैं अपने बेटों को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दूं, तो उस तरीके से उसने भी सोचा, तो अपनी इच्छा से ज़्यादा वो सोच रहा था, जितनी उसकी एक्सपेक्टेशन थी वो ये थी, लेकिन वास्तव में वो दिया कितना, पाँच कम करेंगे चार सौ पैंतालीस दिया होगा भाई, इसमें से सात कम करेंगे तो प्यारे दोस्तों बताइए कितना हो जाएगा, छह सौ या पाँच सौ तिरानवे है कहीं ऑप्शन दिखाई दे रहा है? चलिए साढ़े सात सौ में से आठ कम कर दीजिए तो सात सौ बयालीस। भाई ये थे वास्तव में पैसे बंटवारा, चार सौ पैंतालीस, चार सौ पैंतालीस, पाँच सौ तिरानवे, सात सौ बयालीस, आंसर डी। तो प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, डी आएगा। तो देख लीजिए, जल्दी से देख लीजिए, मैं रिपीट भी कर देता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं साइड में हो जाता हूं। उसने कहा भाई है तो मेरे पास सत्रह सौ अस्सी, पर मैं चाहता हूं अपनी इच्छा से ज्यादा देना, तो अगर ऐसा दूं तो उनके पास कितना हो जाएगा, वो इमेजिनेशन करता है तीन चार पांच के अनुपात में पैसा हो जाएगा, तो सत्रह सौ अस्सी में पांच सात आठ यानी कि बीस और जोड़ा तो अट्ठारह सौ रुपये इसने दे दिए, ऐसा वो सोच रहा है। तो टोटल बारह यूनिट किसको रिप्रेजेंट करती, अठारह सौ को, एक यूनिट डेढ़ सौ को, तो डेढ़ सौ का साढ़े चार सौ, छह सौ, साढ़े सात सौ आपने कर लिया। ये तो जब मिलते जब वो अपनी, अपनी हद से बाहर काम कर रहा है, ठीक है, जब किसके पास इतना धन है कहाँ। तो पांच रुपए कम करे साढ़े चार, चार सौ पैंतालीस, सात, पांच सौ तिरानवे और आठ कम करे तो सात सौ बयालीस, ये वास्तव में उसने धन बांटा था। अगले क्वेश्चन में चले, चलिए, तो अपने हिम्मत से ज्यादा लड़ने की इच्छा उसकी भी थी, तो आप भी कुछ कोशिश करें, चीजों को शेयर करें और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करें और लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करते वही, और नीला बटन बना दीजिए वही सब, इस तरह का लाइक का बटन होगा उसको ब्लू कर दीजिए, लाइक करिए। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। समझ आ रहा है तो थम्स अप करिएगा, ठीक है। और माहौल क्या है आपके यहाँ का, कैसा चल रहा है, कैसी लग रहा है, तो हर पे आपको अपने घर पे जरा शेयर कर दीजिए, अपने फीलिंग शेयर करिए, ठीक है। चलिएगा तो प्यारे दोस्तों जल्दी से मिलके बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की।
हाँ जी, क्वेश्चन स्क्रीन पे लगा हुआ है, देखिएगा किन्हीं दो पात्रों में दूध और पानी का जो अनुपात है वो क्रम से चार सात का अनुपात है और दूसरे पात्र में तीन अनुपात पांच है। यदि दोनों मिश्रणों को एक अन्य पात्र में एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाया जाए, भाई पहले से एक भाग और दूसरे से दो भाग के साथ मिलाया जाए, तो पूछ रहा है दूध और पानी का जो अनुपात है वो ज्ञात करे भाई साहब, वो बता दे हमारी इच्छा से कि तीसरे बर्तन में क्या अनुपात हो जाएगा। तो इसकी भी सोच भाई साहब कम ना मानिए आप बिल्कुल भी, ठीक है, ये भी अपनी इच्छा से ज्यादा सोचने का काम कर रहा है। तो इसकी इच्छा देखते हैं भाई ये क्या करके लेके जाएगी, ठीक है। तो देखिए दूध और पानी है, मिल्क और वाटर है, वाटर जल्दी बताइए भाई, देखते हैं मिल्क और वाटर करे होंगे इस तरह के क्वेश्चन आपने बिल्कुल। पहले बर्तन की बात करें तो क्या है भैया, पहले बर्तन में चार अनुपात सात है। चलिएगा दूसरे बर्तन में क्या हिसाब बनता है वो भी देखते हैं। दूसरे बर्तन में तीन अनुपात पांच है, दूसरे बर्तन में तीन अनुपात पांच है। तो प्यारे दोस्तों हम ले लेते हैं एक ऐसा बर्तन, दोनों बर्तनों की माप सेम कर लेते हैं, दोनों बर्तनों का आयतन सेम कर लेते हैं। यहां देखिए तो ये टोटल ग्यारह और यहां पे करते हैं तो ये आठ, यानी कि ये ग्यारह का है, ये आठ का है। तो मैं चाहता हूं एक निश्चित माप ले लूं, तो एलसीएम लेंगे अट्ठासी, यानी कि इधर भी अट्ठासी का, अट्ठासी लीटर का बर्तन इधर ले लेते हैं, अट्ठासी का इधर। तो ग्यारह से भाग दीजिए आठ बार और आठ से भाग दीजिए ग्यारह बार, ठीक है, ये आपका आ गया। तो प्यारे दोस्तों पहले बर्तन से कितना लिया है, पहले बर्तन से कितना भाग लिया, एक भाग, और दूसरे बर्तन से दो भाग। आप चाहो तो इसको काट सकते हैं इस तरीके से, दो चौके आठ, ये अनुपात में चल रही है चीजें, किस में चल रही है, अनुपात में। दो से आठ को काटिए चार बार, चार की गुना चार से करें तो मिल्क और वाटर का पूछा या वाटर मिल्क का पूछा, ये जरूर देख लीजिए, क्योंकि इस बार क्वेश्चन कई बार घुमा के देता है और आपको मिल्क की जगह वाटर, वाटर की जगह मिल्क मिल सकता है, ये आपका आंसर बदल सकता है। तो यहाँ पे दूध और पानी मुझे नजर आ रहा है, मिल्क और वाटर। तो देखते हैं चार की गुना करिए यहाँ पे सोलह, चार गुना चार प्लस यहां से देखिए ग्यारह और गुना तीन, ग्यारह तीय तैतीस। चलिए मैं ऐसे लिख लेता हूं, ठीक है, थोड़ा सा ऐसे लिख लेता हूं, मिल्क और वाटर, मिल्क और वाटर। अब यहां पे देखिए दूध की बात हो गई, पानी की देखते हैं, चार सत्ते अट्ठाईस, चार गुना सात और ग्यारह गुना पांच, चार गुना सात ग्यारह गुना पांच। तो बता दीजिए भाई क्या बना, मिल्क और वाटर का जो अनुपात है वो क्या बन रहा है, सोलह और तैतीस उनचास, अट्ठाईस और पचपन, अट्ठाईस और पचपन तिरासी, आई थिंक तिरासी, एट्टी थ्री, अट्ठाईस और पचपन, पचास और बीस सत्तर और, अ, आठ और पाँच तेरह, तिरासी, एट्टी थ्री, ठीक है। तो ऐसा आंसर कहां पे मिलेगा मुझे? सी पे मिलेगा। आंसर सी आपका हो गया, आंसर सी। डन है, डन है, तो जल्दी से देख लीजिए, डन है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लगवाता हूं और इस क्वेश्चन को मैं एक बार चाहूंगा रिपीट करना, जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं रिपीट कर देता हूं। देखिए पहले बर्तन में चार सात के अनुपात में था लिक्विड आपका, तो टोटल क्वांटिटी कितनी बनती? ग्यारह, चार और सात मिलके ग्यारह बनाते, या तीन और पांच मिलके आठ बनाते, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों अब मुझे बताइए, एक बर्तन ले लेते, कैसी माप का बर्तन जो दोनों के लिए सेम हो, सेम वॉल्यूम का, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों ग्यारह से अट्ठासी को भाग देंगे तो चार, और आठ से ग्यारह अट्ठासी को भाग देंगे तो ग्यारह। तो प्यारे दोस्तों आपने पहले बर्तन से कितना भाग मिला था? एक, दूसरे भाग से बर्तन से दो। तो इस अनुपात को चाहते हैं हाँ काट सकते हैं चार, नहीं काटोगे तो आगे कटेगा भाई, नहीं मानोगे तो बाईस की गुणा करेंगे तब भी कटेगा, ये तो कटेगा ये। तो चार से चार चौक सोलह, ग्यारह तीन तैंतीस, सोलह तैंतीस उनचास, चार सत्ते अट्ठाईस और ग्यारह पंजे पचपन, सीधे करिए तिरासी। इतना करने का तामझाम नहीं है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर करिएगा, ठीक है। जल्दी से देख लेते हैं। अब देखते हैं भैया अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया, चलिए देखते हैं आंसर क्या आ रहा है, ठीक है। जल्दी से आंसर करिए भाई अगले क्वेश्चन का, और मिलके लाइक करिए भाई, जिसने लाइक नहीं किया है वो मिलके थोड़ा सा लाइक करे, शेयर करे। देखते हैं इस बार कौन जादू की झप्पी दे रहा है क्वेश्चन को, जल्दी से आंसर दीजिए। कोई साहूकार आठ हजार रुपए राशि का एक भाग छह प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर, दूसरा भाग चार प्रतिशत साधारण ब्याज की दर पर और उधार देता है, उधार देता है। यदि वर्ष के अंत में उसे कुल तीन सौ अस्सी रुपए ब्याज के रूप में प्राप्त हो तो चार परसेंट की दर पर दी गई राशि बताइए। भाई देख मेरे दिमाग में बात आ जाती है जोड़ी ब्रेकर मेथड, ठीक है। कम से कम सोच लेता हूं कितना आएगा और फिर इसके बाद मैं कर लेता हूं। तो बताइए, एक तो तरीका होता है एलिगेशन, एक होता है आपका क्या होता है दूसरा तरीका, दूसरा तरीका होता है जोड़ी ब्रेकर मेथड। तो जोड़ी ब्रेकर मेथड तो सोच के भी किया जा सकता है क्वेश्चन। एलिगेशन में आपको डेटा लिखना पड़ेगा, बीच में अंतर करके चीजें समझानी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं एक चीज बताइए आप, अगर आपने किसी को आठ हजार दिए साधारण ब्याज की दर छह रखी, चार रखी, तो मैं ये कहूँ भाई छह रखी आपने एक धन के लिए, एक तरफ चार रखी, तो मैं टोटल धन पे अगर मैं देखूं, टोटल धन पे छह हजार पे, ये छह नहीं है माफ कीजिए आठ है, तो आठ हजार पे एक मोटा सा हिसाब लगा दूं कि पूरे धन के हिसाब से आठ हजार पे चार परसेंट की दर से कितना ब्याज मिल जाता, तो आप कहते सर तीन सौ बीस रुपया। कितना? तीन सौ बीस। यानी कि जो ये साठ रुपये एक्स्ट्रा आए हैं, ये कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं जो छह परसेंट की दर पे दो परसेंट एक्स्ट्रा दिया गया है। भाई हमने तो चार का निकाला ना, तो छह परसेंट कितना एक्स्ट्रा रहा? दो परसेंट। यानी कि जितना भी धन उधर दिया गया होगा उस पे दो परसेंट, उस धन का दो परसेंट किसको बताता है? जो एक्स्ट्रा मनी आई है। तीन सौ बीस से एक्स्ट्रा कितना है? साठ। तो दो परसेंट साठ को, तो पचास परसेंट, दो परसेंट साठ को, तो एक परसेंट तीस को, यानी कि उस धन का तीस पर तीस होता है एक परसेंट, तो पूरा धन कितना होगा? तीन हजार। तो आपको पता चल गया छह परसेंट पे दिया गया धन तीन हजार है, तो बाकी टोटल कितना था? आठ हजार, तो पांच हजार बचा। तो आपसे पूछा गया था चार पे, तो पांच हजार आपका आंसर आ जाता। लेकिन फिर भी आप चाहते हो इसको एलिगेशन से करना या किसी और तरीके से, तो मैं इसको आपको ब्रेकर से बता दिया, जोड़ी ब्रेकर मेथड। एलिगेशन से सुनिए, एलिगेशन से कैसे करेंगे, ठीक है। अब एलिगेशन से इच्छा हो रही होगी कुछ बच्चों की, तो मैं बता देता हूँ। टोटल ब्याज कितना मिला है? तीन सौ अस्सी पूरे धन पे, आठ हजार रुपए पे। तो क्या, क्या रेट रही होगी अगर मैं देखूं तो आप कहोगे सर अड़तीस बटे आठ कर लेते हैं, यानी कि थर्टी एट, और जो ये आठ है ये औसत आई है, एवरेज रेट आ गई आपकी, एवरेज रेट आ गई आपकी, ये औसत दर आ गई। पूरे धन पे तीन सौ अस्सी रुपए कमाए हैं, तो एक रेट निकाली अड़तीस बटे आठ है, तो ये जो आठ है इसको खत्म करने के लिए जो बाकी जगह है आप भाग कर, गुणा कर लीजिए। छह परसेंट एक साइड था, चार परसेंट एक साइड था, और ये अड़तीस बटे आठ है, तो इस आठ को हटाने के लिए आठ से गुना यहाँ और आठ से गुना यहाँ और यहाँ करेंगे तो ये आठ खत्म। अब डायरेक्ट देखिए अड़तालीस में से अड़तीस गए दस और बत्तीस, अड़तीस में से बत्तीस जाएंगे तो छह। सोलह यूनिट किसको बताती है? ये आपका टोटल धन आ गया भाई, मूलधन आ गया आपका ये टोटल, कुछ भाग इतना कुछ भाग इतना, टोटल है सोलह, सोलह यूनिट की वैल्यू है आठ हजार, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पांच सौ। तो आप मुझे बता दीजिए किस पे पूछा था? चार परसेंट की तरफ, तो ये कितना हो जाएगा? पांच हजार, ठीक है, एक एक जीरो और बढ़ा दीजिए दोनों तरफ पांच हजार, और इसको निकाले तो तीन हजार। बस यही आपके आंसर है। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, एलिगेशन से ऐसे करेंगे।
चलिए थोड़ी सी तबीयत खराब है, चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर लगाते हैं। अगले क्वेश्चन को लगाइए सर और इसको रिपीट कर देते हैं। भाई आपको बोला गया 380 रुपये हमें ब्याज मिला है पूरे धन पे, तो हमने पूरे धन का एक औसत दर निकाली तो अड़तीस बटे आठ आया। इस 8 को हटाने के लिए इस 8 से सारी जगह मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ से ये हट जाएगा अड़तीस बटे आठ पे। ये 48 में से 38 गया 10 और 32, 38 में से 32 गया 6, छह अनुपात दस आ गया। टोटल भाग कितना हो गया, 6 भाग दिया आपने 6% की दर से, 10 भाग दिया 4% की दर से, टोटल है 16 भाग। 16 भाग बताता है 8000 को, एक भाग बताएगा 500 को। तो प्यार दोस्तों 10 किसको बताएगा, एक एक जीरो लगा दीजिए 5000 को। डन है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। और भाई जिसने लाइक नहीं किया प्लीज वो मिलके लाइक करे, थोड़ा सा शेयर करे, सब्सक्राइब करे चैनल को। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, जल्दी से बताइए भाई इसका क्वेश्चन का आंसर आप जल्दी से दीजिए। मैं थोड़ा पानी पी लेता हूं जब तक, ठीक है। और जिसने लाइक नहीं किया वो मिलके शेयर करे, लाइक करे भाई। अच्छा तो बताया नहीं आपने कैसा रहा घर पे, कैसा लग रहा है, मन लग रहा है कि नहीं, अच्छा लग रहा है, क्वेश्चन कर पा रहे हो, जो मैंने करा क्या उससे कुछ अलग आ रहा है, बताइएगा। चलिए तो इससे अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग गया है और देख लेते हैं क्या आंसर आ रहा है, ठीक है, जल्दी से। तो ये बोल रहा है एक राशि पर 3 साल का साधारण ब्याज कितना है, 300। एक राशि पर 3 साल का साधारण ब्याज 300 रुपये है और उसी राशि पर समान दर से 2 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना है, 210 रुपया है भाई। तो प्यारे दोस्तों आपसे पूछा गया राशि ज्ञात करे, क्या राशि क्या ज्ञात करे, राशि। 3 साल का साधारण ब्याज 300 है और आपको पता है साधारण ब्याज हर वर्ष बराबर होता है। अगर कहीं से 3 वर्ष में 300 मिला तो हर वर्ष का कितना मिला होगा, 100। <coughs> देखिए रामबाण तरीका देखिए, सी आई 3 वर्ष में 300 मिला है, इसका मतलब तो क्या होगा, हर वर्ष कितना मिला होगा, 100 100 100। ये कहता है समान धन पर, हमें नहीं पता धन क्या है भाई, हमें नहीं पता, हमें नहीं पता, हमें पी मान रखा है, ठीक है, पी मान रखा, हमें नहीं पता है। चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिला है, 210, उसी धन पे उसी दर से 210 मिला, यानी कि अगर मूल राशि पे देखूं तो ब्याज 100 रुपए मिला होगा कि नहीं मिला होगा, जैसे यहां मिला है। साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में अगर जो मूल राशि पे ब्याज मिलता है तो चीजें बराबर होती है, लेकिन जो ब्याज पे ब्याज मिलता है वो आपका चक्रवृद्धि ब्याज होता है। तो 100 पे 100 और एक्स्ट्रा कितना है? 10। कितना एक्स्ट्रा है? 10। तो प्यारे दोस्तों ये कितना है? 10। यानी कि यहाँ पे आपको ये 10 रुपए मिला है, 100 रुपए पे 10 रुपए ब्याज कितनी दर रही होगी? हमेशा 10% की दर से ही 10 मिल सकता है। 100 रुपए पे 10% कितना होता है? 10। यानी कि अगर रेट देखे तो आपकी रेट कैसी निकल जाती भैया? आप कहते 100 रुपए पे मुझे 10 मिले हैं, 100 रुपए पे 10 मिले हैं, तो कितना है ये 100 का, ये कितना है? तो 100 का, तो जिसके पीछे का होता है वो नीचे गुना 100, तो आप कहते हैं 10%। लेकिन इतना कौन सोचेगा भाई, इतनी कैलकुलेशन कौन करे? तो आपको पता है भाई 2 वर्ष का हिसाब लगाऊं तो 2 वर्ष का इधर 100 100 200 रुपए, इधर 210 मिला है सेम राशि पे सेम रेट से, तो 100 100 ये जो 10 एक्स्ट्रा है ये कैसे मिला होगा? इस इस राशि का 10% ब्याज आया होगा। तो आपसे पूछा गया था मूलधन बताइए, तो भाई जब इसका 10% आपका होता है 10, तो ये किसका 10% रहा होगा बताइए? 10% बताता है 100 को, तो 100% किसको बताएगा? 1000 को। ठीक है, तो यानी कि ये राशि कितनी रही होगी बता दीजिए? हजार, हजार रही होगी ना मूल राशि। बस यही आंसर है प्यारे दोस्तों। 10% की वैल्यू अगर 100 है तो प्यारे दोस्तों 100% की वैल्यू 1000 है। अगले क्वेश्चन पे चले सर, अगला क्वेश्चन लगाइए जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लगवाता हूं, इसको रिपीट कर देता हूं, जल्दी से देखिएगा प्यारे दोस्तों। अगला क्वेश्चन लगवाने जा रहा हूं, एक बार इसको जल्दी से रिपीट करता हूं। देखिए भाई, हमें इतना बोला गया 3 वर्ष का जो ब्याज है वो चक साधारण ब्याज से 300 रुपये है, और जबकि 2 वर्ष का सेम राशि पे सेम दर से ब्याज जो बना है चक्रवृद्धि ब्याज वो 210 बना है, 210 बना है। सर अगला क्वेश्चन लगाइए, तो अगला क्वेश्चन लगवा रहा हूं तो 210 मिला है, तो इसका मतलब ये है भाई मूल राशि पे 100 रुपए इधर आए, 100 रुपए आए, तो 100 तो इधर भी आए होंगे, इधर भी आए होंगे, सेम राशि पे सेम दर से तो 100 100 मिले होंगे। ये 10 एक्स्ट्रा मिलने की वजह क्या है? क्योंकि आपने ये मूल राशि पे 10% की दर से ब्याज पाया है, तो 100 पे 10% मूल राशि पे नहीं, जो ये ब्याज आया इस पे 100 पे 10% 10, तो ये 100 का 10% 10 है, तो ये भी तो किसी पे ब्याज मिला होगा, तो उसका 10% रहा होगा ना, तो 10% 100 को तो 100% 1000 को, तो मूल राशि कितनी थी? 1000। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर आप करिएगा।
और देख लेते हैं। एक छात्र एक परीक्षा में 30% अंक प्राप्त करता है और 22 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। बहुत दुखद घटना हुई। दूसरा छात्र परीक्षा में 48% अंक प्राप्त करता है जो कि उत्तीर्ण अंकों से 50 अधिक लाता है। वाह वाह वाह। तो परीक्षा में उत्तीर्ण अंकों का प्रतिशत बताइए। भाई हमने सीखी थी ना बात परसेंटेज में, एक रूल होगा पास बराबर पास कर देते हैं। मेरा बड़ा दिल, बड़े दिल वाला आदमी है भैया, तो भैया एक पास बराबर पास लेके चलते हैं। जो फेल है उसे पास करेंगे, नकल वकल कराएंगे, ठीक है, चीटिंग करेंगे। तैयार है? बच्चे को पास कराना है। कौन कौन साथ दे रहा है? सभी मिलकर साथ दीजिए, एक बार शेयर करिए, लाइक करिए, जल्दी से देखिए। 30% लाया बच्चा तो कितनी भैया जरूरत है इसको? 22 अंकों से अनुत्तीर्ण हुआ, अगर 22 दे दूं तो भैया इच्छा पूरी हो जाएगी। चलिए, ये कहता है मैं 48% लाया हूं, कितना? 48%, लेकिन 48% ला के 50 अधिक ले आया, तो इसमें से अगर 50 घटा दो भैया तुझे भी पास ही करके छोड़ेंगे। अब देखिए अंतर कर दीजिए, इधर जाएगा 16%, सॉरी 18%, और ये इधर जाएगा तो 72। 1% किसको बताएगा? 4 को, 18%, 72 को 1%, 4 को। तो मुझे बताइए पास परसेंट कितनी हो जाएगी? तो पास परसेंटेज आप निकाल रहे हैं तो 30% तो यही है प्यारे दोस्तों कम से कम, और प्लस कितना, 22 नंबर और लाता तो पास। तो 22 को 4 से भाग दीजिए, 22 को 4 से भाग दीजिए तो परसेंटेज में बदल दीजिए। भाई 1% 4 नंबर होते हैं तो 22 नंबर किसके बराबर होंगे? तो आप कहोगे सर भाग देते हैं तो 4 से भाग देते हैं तो कितना आ जाएगा, 5.5%। तो जोड़ दीजिए तीस और पांच, पैंतीस दशमलव पांच परसेंट। सर अगला क्वेश्चन लगा दीजिए, 35.5% आप क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। ऐसा आंसर कौन सा हो सकता है? बिल्कुल डी आंसर है, डी आंसर है, डी आंसर। मैं रिपीट कर दूं जल्दी से, देखिए रिपीट करने जा रहा हूं, डन है, जल्दी देखिएगा। एक छात्र 30% लाख के 22 से फैल है, एक छात्र 48 लाख के 50 ज्यादा ले आया, तो 48 से 50 परसेंट, 48% से 50 कम करेंगे तो ये भी पास हो पाता, और इसे 22 दे दो तो भैया इच्छा पूरी करेंगे मिलके तो ये भी पास हो जाता। तो 18% बताते हैं 72 नंबर को, तो आप ये कहेंगे 1% बताएगा 4 नंबर को। तो प्यारे दोस्तों मुझे बताइए पास परसेंटेज कितनी हो जाएगी? 30% तो ही है, तो अगर 1% 4 नंबर को बताते हैं तो जो 22 दिए आपने वो कितने हो जाएंगे? 1% जब 4 को आया तो 4 से भाग दीजिए तो 5.5% और 30 पैसे पहले लाया था तो 35.5% पे बच्चा पास हो जाता। अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, समझ आ रहा है ना? यस और नो में जवाब दीजिए, समझ आ रहा है तो डन करिए जल्दी से और अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए। ठीक है प्यारे दोस्तों, जल्दी से बताइए भाई, और लाइक करिए, जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक करिए प्लीज, संख्या बढ़ाइए, चीजों को बढ़ाइए। यदि अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर आया, जल्दी आंसर करें भाई, देखते हैं किसका आ रहा है। यदि एक पंखे का विक्रय मूल्य 40% अधिक कर दिया जाए, यदि एक पंखे का विक्रय मूल्य 40% अधिक कर दिया जाए तो उसकी बिक्री 25% कम हो जाती है। दुकानदार की आय में होने वाली कमी या बढ़त बताइए। भाई मुझे बताइए, इसने विक्रय मूल्य तो बढ़ा दिया, ठीक है, प्राइस बढ़ा दिया, क्या बढ़ा दी? कीमत बढ़ा दी, कीमत। और बता भैया, कीमत बढ़ते ही क्या होती है? चीजें कम खरीदने लगे लोग बाग, तो कम खरीदने लगी, बिक्री जो इसकी सेल है, जो सेल है, जो बिक्री है, वो क्या हो गई? घट गई। तो भाई प्राइस गुना बिक्री करेंगे तो क्या बन जाएगी? टोटल जो धन है, जो अमाउंट है, जो उसके पास आय है वो बन जाएगी। क्या बन जाएगी? आय। मल्टीप्लाई करेंगे, प्राइस कितने बढ़ाए हैं? चालीस परसेंट। चालीस परसेंट यानी कि दस से चीजें सौ से एक सौ चालीस कर लीजिए, ऐसा कर लीजिए, चालीस परसेंट करें ना, चलिए ये जीरो से जीरो हटाइए, दस से चौदह रह गया, तो पच्चीस परसेंट कम कर देता है। पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन आपको पता है चा, एक बटे चार होती है, कितना होता है? एक बटा चार। यानी कि अगर चार थी तो चार से एक कम बिक्री हो गई, तो चार से कितनी हो गई? तीन हो गई। मुझे बता दीजिए कितना हो गया प्यारे दोस्तों, चालीस, और ये कितना हो गया? बयालीस। यानी कि अब भी फायदा ही ले रहा भाई साहब, बयालीस यानी कि चालीस पे दो का फायदा है, तो कितना प्रतिशत हो गया? दो से इसको काटिए, बीस पंजे सौ, पांच परसेंट का अब भी फायदा ले रहा है। क्या है? प्रॉफिट है, प्रॉफिट ले रहा है कितने का? पांच परसेंट। ये आपका आंसर है। क्या है आंसर? है पांच परसेंट की वृद्धि। ए आंसर आएगा, ए आंसर आएगा। ठीक है, क्या आंसर आएगा? ए आंसर आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे लगवाते हैं, जल्दी से देख लीजिए, थोड़ा सा ऊपर लगाइए, बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ रहा है, आंसर करिएगा, मैं इसको रिपीट कर देता हूं। कीमत को चालीस परसेंट बढ़ाया, यानी कि दस की चीजें चौदह में बेचने लगा, महंगा हो गया, बिक्री कम हो गई, कितनी? पच्चीस परसेंट। पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे चार, यानी कि चार रुपए पे एक की कमी, तीन की चीजें बेचने लगा होगा, चार की चीजें तीन की। तो देखिए प्राइस की मल्टीप्लाई जब सेल से करें, भाई आज हमारी कितनी सेल हुई है, इतने रुपए की चीजें थी, इतने आदमी खरीद कर ले गए, तो कितने हुए, ऐसे तो करते हैं। तो ये बिक्री के साथ मल्टीप्लाई करें, दस चौका चालीस, चौदह तीन बयालीस, चालीस की चीजें बयालीस में दो का लाभ चालीस पे, तो दो बटे चालीस, एक बटा बीस, यानी कि पांच परसेंट। चलिएगा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया है। अच्छा लग रहा है, समझ आ रहा है, तो जल्दी बताते रहिए, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो देख लेते हैं अगले क्वेश्चन को।
हाँ जी, बहुत बढ़िया, बहुत ही प्यारे दोस्त है, अच्छे से शेयर कर रहे हैं, शेयर मिलके करिए और बढ़ाइए संख्या को और लाइक करते रहिए वही। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं। एक शहर की जनसंख्या बारह हजार है, है? हाँ, अगले वर्ष आदमियों की संख्या में आठ परसेंट एवं महिलाओं की संख्या में छह परसेंट की बढ़ोतरी हुई। ठीक है, आठ परसेंट छह परसेंट। यदि अगले वर्ष कुल जनसंख्या बारह हजार आठ सौ बीस हो गई तो पिछले वर्ष शहर की जनसंख्या में आदमी और औरतों की संख्या क्या थी? अनुपात जानना चाहता है। ठीक है, करें एलिगेशन से तो देखिए अनुपात निकाल लेते हैं। डन है। चलिए, पहले कितनी थी? बारह हजार, आज कितनी हो गई? बारह आठ सौ बीस। कितनी वृद्धि हो गई? बारह हजार से बारह आठ सौ बीस, यानी कि आठ सौ बीस की वृद्धि हो गई है। तो परसेंटेज इंक्रीमेंट अगर देखो, ठीक है, एक एवरेज निकाल लेते, परसेंटेज एवरेज कितना बनेगा, जो बढ़ोतरी हुई है वो कितना एवरेज हुआ है, परसेंटेज एवरेज निकाल लेते हैं। आठ सौ बीस बढ़ा है कितने पे? बारह हजार पे, गुणा सौ करे, दो और एक तीन, तीन जीरो से तीन जीरो चल बसी। भाई साहब बयासी बटे बारह ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। एवरेज कितना है? बयासी। मुझे बताइए महिलाओं की और आदमियों की जनसंख्या में कैसे कैसे बढ़ाया आपने? मेल की जो बढ़ाई थी, इधर फीमेल कर लीजिए, फीमेल फीमेल मेल, पुरुष महिला, तो छह परसेंट आठ परसेंट। अच्छा आठ परसेंट इसको और छह परसेंट इसको, ठीक है, आठ परसेंट छह परसेंट। ये जो बारह है ये इसके बटे में आएगा, तो इसको हटाने के लिए सारी जगह बारह से गुना कर दीजिए, ठीक है, तो ये भी बारह हट जाएगा जब गुना करेंगे। तो बारह ठीक छियानवे, छियानवे में से बयासी घटाएंगे, छियानवे में से बयासी चौदह, और बयासी में से बहत्तर घटाएंगे तो दस, तो पांच अनुपात सात आपका आ जाएगा। पांच अनुपात सात मेल रेशियो फीमेल कितना आ गया? पांच अनुपात सात। बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत है तो बताइए, एक बार मिलके सभी लोग शेयर करें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, रिपीट कर देते हैं। और क्वेश्चन में देखिए बता देता हूं फिर से क्या कह रहा था। एक शहर की जनसंख्या बारह हजार थी, बारह आठ सौ बीस हो गई है, तो अगले वर्ष आदमियों की संख्या में आठ परसेंट और महिलाओं की संख्या में छह परसेंट की वृद्धि हो गई थी, इस वजह से बारह आठ सौ बीस बन गई। मैं चाहता हूं कि मुझे पता चले कि एक एवरेज रेट कितनी बढ़ी है, एक परसेंटेज चेंज कितना हुआ है टोटल जनसंख्या में। तो आपने आठ सौ बीस को बारह हजार पे भाग दे के देखा तो एक चेंज हुआ था बयासी बटे बारह परसेंट का। तो बयासी यही रखिए, बारह जो है वो हर जगह मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ परसेंट मेल और छह परसेंट फीमेल, तो बारह टी छियानवे में से बयासी गए चौदह, और बयासी में से बहत्तर जाएंगे तो दस, तो दस चौदह को काटेंगे पांच अनुपात सात के अनुपात में। चलिएगा आंसर होगा बी आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर होएगा? बी आंसर आपका हो जाएगा, आंसर बी। चलिएगा अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए, रीड करिए अच्छे से, और मैं जब तक साइन डाल लेता हूँ, ठीक है, एक इंक डाल लेता हूँ इंग्लिश में बोल लूँ तो। जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए भाई, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं क्लास लाइव ले रहा हूँ, ऐसा हो रहा है, ठीक है, पिछले सात घंटे छः सात घंटे से क्लास रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, ठीक है। आपको पता है सैटरडे संडे में आपकी क्लास बोली गई थी कि भाई सैटरडे संडे आपकी सैटरडे में आया था ना आपको कि भाई क्लास नहीं चलेगी, ठीक है, क्योंकि दिवाली के लिए रिकॉर्ड हो रही है। तो पिछले छः सात घंटे से ऐसे ही खड़ा हुआ हूँ, बैठ भी नहीं सकता ना, क्योंकि क्लास जो है ये हर अलग अलग क्लास हो रही है। तो मैराथन लेता छः सात घंटे कितने बच्चे आते उसका तो थोड़ा सा ध्यान कर लीजिए। तो प्यार दोस्तों आप समझ सकते हैं, तो ये क्लासेस चार दिन के लिए मैं ऐसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, चार दिन की क्लासेज है, ये समझ लीजिए, हल्के में मत लीजिए, ठीक है। दिवाली आप घर पे मना रहे हो, आपको क्या लगा था, ठीक है। मेहनत तो ज़रूर कर रहा हूँ, संडे बेकार है, सैटरडे भी नहीं सो पाया, पिछले कई घंटों से जिंदा खड़ा हूँ, बस ये समझ लीजिए, जिंदा जैसा कुछ रहा नहीं, शरीर खत्म सा लग रहा है, शरीर दुख रहा है, सारी चीज़ें। तो मिलके लोग थोड़ा अप्रिशिएट करें, शेयर करें, जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक करे, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, ठीक है। तो मैं भी आप में से देख रहा हूँ आज की शायद वीडियो ऐसा हो कि मैं भी आपके बीच में हूँ तो कमेंट कर सकता हूँ। चलिएगा तो करे भाई जल्दी से शेयर लाइक करे, मिटा दे भाई, मिटा देते हैं, चलिएगा। तो अगला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर पड़ा हुआ है, इस नगमे को शानदार तरीके से उड़ाते हैं। चलिए, यदि विक्रय मूल्य पर हानि बीस प्रतिशत है तो क्रय मूल्य पर होना, आ, हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। भाई विक्रय मूल्य पर हानि हुई बीस परसेंट की, एक मोटी सी चीज समझिए, बीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या होगी, एक बटे पांच। विक्रय मूल्य पर हानि का मतलब यह है कि जब ये चीजें पांच की बेची गई थी, पांच की बेची गई थी तो मुझे एक की हानि हो गई। लॉस कितने का हो गया प्यारे दोस्तों, एक का हो गया। हानि कितने की हो गई, एक की हो गई। आप मुझे बताइए, जब पांच की बेचने से हानि एक की है तो लेके कितने की आए, छह की। कितने की लेके आए, छह की। बेची कितने की, एसपी पांच। कितने की, पांच। छह की चीज पांच पे बेचो, कितने का नुकसान, एक का। किस पे, छह पे। एक बटे छह कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। यही आपका आंसर है। सीपी के ऊपर नुकसान कितना होगा, अगर कोई चीज 20% हानि होती है तो 20% की फ्रैक्शन क्या हुई, 1/5। तो प्यारे दोस्तों 1/5 है, तो अगला क्वेश्चन आपका लगवाऊंगा, एक मिनट रुकिएगा। चलिए तो देखिए पहले 20% की फ्रैक्शन 1/5 हो गई, यानी कि 5 की चीजें बेचने से 1 का नुकसान है, तो चीजें कितने की ली होगी, 5 की बेची 1 का नुकसान हो गया, 6 की ली होगी, 6 की चीजें 5 पे कितने का, 1 का नुकसान ले रहे, किसके ऊपर, 6 के ऊपर, तो 1/6 कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, यानी कि आप ये कह सकते हैं आपका आंसर कितना होगा, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का सीपी पर नुकसान हो गया, लॉस हो गया। ठीक है, क्या हो गया, लॉस, हानि। स्क्रीनशॉट लीजिए दबा के, आंसर कौन सा आएगा इस क्वेश्चन का, सी आंसर बता रहे हैं हमारे एडिटर साहब। चलिए चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। चलिए आंसर सी होगा, तुम्हें भी पता था, देखिए एडिटर को पता है, क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन सोल्व भी कर रहे हैं बैठे बैठे। हाँ। क्यों भाई एडिटर साहब समझ आ रही है मैथ? हाँ समझ आ रही है, कह रही समझ आ रहा है, सैलरी ना काटूंगा फिर अगली बार। <laughs> झूठ नहीं बोलेगा, फिर भी समझ आ रहा है। कई बार ये कहते हैं कि भाई जब मैं पढ़ता था तो ट्रिग्नोमेट्री मेरा फेवरेट सब्जेक्ट होता था। ये बता रहे थे एक दिन कि मेरा ट्रिग्नोमेट्री फेवरेट सब्जेक्ट होता था, तो मुझे अच्छा लगता था, मैं क्लास में सबसे आगे बैठ के पढ़ता था क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री अच्छी लगती थी। और भी अच्छा लगता होगा तो टीचर उनके सबसे पहले मुझसे पूछता था, हाँ भाई तू बता, तो मेरे को अच्छा लगता था। तो जिस दिन मैं ट्रिग्नोमेट्री करा रहा था तो इस भाई ने बताया कि सर ट्रिग्नोमेट्री मेरा फेवरेट है, लेकिन आज मुझे कुछ अलग सीखने को इस क्लास में भी मिल गया, तो मुझे अच्छा लगा। तो देखिए ऐसे हल्के में मत लीजिए, सारे पढ़े लिखे एडिटर है। ठीक है, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर करिए, जल्दी से बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जब तक एडिटर को टाइम देता हूं सोचने का। ठीक है, चलिए तो खैर अगला क्वेश्चन पे आ जाते हैं। हाँ जी जल्दी से बताइए भाई, और शेयर लाइक करते रहिएगा। ठीक है, <clears throat> क्या बोला है क्वेश्चन में, एक दुकानदार के पास कुछ कलम है, यदि वह उनको 7 रुपए प्रति कलम के भाव से बेचे तो उसको 90% या नब्बे रुपए, नब्बे रुपए की हानि होती है। चलिए वह उनको 7 रुपए प्रति कलम के भाव से बेचे तो उसको 90 रुपए की हानि, यदि वह उनको 7.25 रुपए प्रति कलम के भाव से बेचे तो उसको 60 रुपए का लाभ होता है। कुल कलमों की संख्या बताइए। भाई वाह क्या क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए काम कितना सा कर रहा है मैं तो ये जानना चाहता हूं। 7 की जगह 7.25 की तो बेच रहा है, 7 की जगह 7.25 का बेच रहा है कि नहीं बेच रहा है बताइए। पहले जो बेचा था S P one S P two के हिसाब से देखते हैं भैया, 7 रुपए की बेच रहा था प्रति कलम एवरी पेन। ठीक है, आज बेचता है सात रुपए प्रति कलम के भाव से बेच रहा था, आज बेचने लगा सवा सात रुपए प्रति कलम के भाव से, ठीक है, सवा सात रुपए प्रति पेन के हिसाब से। तो प्यारे दोस्तों उनको क्या होने लगा था, पहले जो नब्बे रुपए की हानि होती थी सारे कलमों को बेचने के बाद, सारे कलमों के बेचने के बाद, तो प्यारे दोस्तों मुझे बताइए कितना रुपए आपने बढ़ाया, पॉइंट टू फाइव बढ़ाया। एक कलम का अगर पॉइंट टू फाइव बढ़ाया तो ऐसी कितनी कलमें रही होगी, एन कलम मान लेते हैं। तो उससे हुआ क्या, पॉइंट टू फाइव बढ़ाने से तो जहां छियानवे रुपए, जहां नब्बे रुपए की हानि होती थी, कितने की, नब्बे की, वहां आपने नब्बे की हानि के साथ साथ में वो हानि भी कवर कर ली, प्लस में साठ रुपए का लाभ भी कमा लिया। तो पॉइंट टू फाइव एन जगह बढ़ाने से नब्बे साठ डेढ़ सौ रुपए आपने टोटल इस तरीके से इसका डिफरेंस होगा, ठीक है। तो इसका दशमलव हटाइए, दो जीरो बढ़ाइए, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, छह सौ। ये आपका आंसर है, ये आपका आंसर है। कौन सा आंसर होगा जल्दी बताइए, आंसर कौन सा होगा, ए आंसर होगा, आंसर ए होगा। तो देख लीजिए प्यारे दोस्तों, मैं इस क्वेश्चन को रिपीट करता हूं, जल्दी से देखिएगा, रिपीट करे चलिएगा, देखिए रिपीट कर रहा हूं और अगला क्वेश्चन लगवाता हूं स्क्रीन के ऊपर। सर अगला क्वेश्चन लगा दीजिए, मैं रिपीट करने जा रहा हूं। आपने सात रुपए प्रति पेन के हिसाब से पहले क्या करा, बेचना शुरू करा। आपने देखा भैया नुकसान हो गया, अरे कितने का, नब्बे रुपए का। अब आपने सोचा भैया सवा सात रुपए प्रति कलम के हिसाब से बेचूंगा, तो सवा सात रुपए प्रति कलम के हिसाब से बेचा, आपने पॉइंट टू फाइव बढ़ाया, कितने कलमों का रेट, एन कलमों का। तो आपने जहां नब्बे रुपए का नुकसान होता था वहां नब्बे रुपए का नुकसान भी कवर किया, प्लस उस पे साठ रुपए का फायदा, तो टोटल डेढ़ सौ रुपए आपने कवर कर लिए इस तरीके से एन जगह दशमलव दो पांच बढ़ा के। तो ऐसी कितनी कलमें रही होगी, तो साठ से भाग देंगे, छह सौ कलमें ऐसी रही होगी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कैसा लग रहा है आपको, समझ आ रही है ना बातें भाई, समझ आ रहा है तो बताइए। और अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, देखिएगा। हाँ जी, ये क्वेश्चन है, बहुत आसान है, बहुत ही आसान बनाएंगे आप करके तो आंसर देखिए, फिर मैं आऊंगा ना बोर्ड पे, बस अभी कर देंगे, निपटा देंगे क्वेश्चन को। दो रेलगाड़ी है, पढ़ लेते हैं हम भी। प्लेटफॉर्म ए और बी पर खड़ी है, वे दोनों एक दूसरे की ओर पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा और पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से यात्रा करती है, ठीक है। ध्यान से दौड़ाइएगा भाई, टकरा सकती है ये। जब दो एक दूसरे को पार करती है, चलिए थोड़ी लाइन चेंज कर दी और एक दूसरे को पार कर गई, तो एक रेलगाड़ी ने देखा दूसरी रेलगाड़ी से एक सौ बीस किलोमीटर ज्यादा दूरी तय करी है। ये किस वजह से हुआ होगा?
यानी कि हमने देखा एक साथ चलाई और जब ये क्रॉस कर रही थी तो एक गाड़ी ज्यादा दूरी चल चुकी थी, कितनी? 120 किलोमीटर अधिक दूरी दूसरी से। ये किसकी वजह से हुआ होगा चेंज? टाइम तो सेम था चलने का, ये चेंज हुआ है स्पीड की वजह से। यानी कि अगर मैं बात करूं टाइम अगर सेम हो जाता है, समझिएगा अभी तो मैंने करा नहीं है ये टॉपिक, लेकिन जब मैं कराऊंगा तो भाई साहब क्वेश्चन पढ़ते के साथ ही समझ जाओगे कि खेल क्या है। टाइम अगर कांस्टेंट है तो इसका मतलब दूरी किस वजह से ज्यादा कम होती है, जिसकी ज्यादा चाल उसकी दूरी ज्यादा। तो मुझे बताइए टाइम कांस्टेंट है तो जो आपकी स्पीड का रेशियो होगा वो दूरी के साथ, जिसकी स्पीड ज्यादा उसकी दूरी ज्यादा। अब स्पीड का रेशियो देख लेते हैं, स्पीड का रेशियो देख लेते हैं। आप कहते हो एक चली 15 और एक चली 30, एक स्टेशन ए से चली, एक स्टेशन बी से चली, ठीक है, ये ऐसे चली, तो मैं ए बी ही ट्रेन मान लेता हूं, ए बी ही ट्रेन मान लेता हूं। स्पीड का रेशियो 15 35। तो प्यारे दोस्तों मुझे बताइए डिस्टेंस का भी सेम रेशियो हो जाएगा, इसे काट लीजिए, ठीक है, काट लीजिए अनुपात में, 3 5 से काटे पांच सते पैंतीस, तीन और सात, टोटल डिस्टेंस तो है देखिए 10, 3 और 7 10, और जो अधिक चल पा रही है वो कितनी है, 4 यूनिट। 4 यूनिट अधिक चली है, क्यों चली है? क्योंकि इसकी स्पीड थी 3 भाग, इसकी थी 7 भाग, 4 अधिक थी तो दूरी भी 4 अधिक तय करी, और कितनी करी 120। एक यूनिट किसको बताएगी, 30 को। तो टोटल डिस्टेंस अगर मैं बात करूं, बताइए टोटल डिस्टेंस अगर मैं बात करूं तो कितनी हो जाएगी? आपसे पूछ क्या रहा था, डिस्टेंस ही पूछ रहा था क्या? तो बताइए भाई, एक एक जीरो बढ़ा के द-, चिपका दीजिए, 300 किलोमीटर आ रहा है मेरे हिसाब से, तो आंसर बताइए कितना आ रहा है, 300 है गई भाई वाह, आंसर डी आ रहा है। कितना आ रहा है? आंसर डी आ रहा है। तो मैं रिपीट करता हूं, भागा दौड़ा सा, ठीक है, और दौड़े दौड़े से लाइक कर दीजिए और शेयर कर लीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब भी कर लीजिए अगर चैनल के ऊपर नए आए हुए हैं, ठीक है। जल्दी जल्दी से रिपीट करते हैं भाई। आपको पता है दोनों को एक साथ दौड़ाया था तो एक अधिक दूरी तय कर पाई, वो किसकी वजह से? क्योंकि चलने का समय तो सेम था, स्पीड अलग-अलग थी। तो जो टाइम कांस्टेंट है तो स्पीड डिस्टेंस सेम चलेगी, जितनी ज्यादा चाल इतनी ज्यादा दूरी कवर करेगी। इसकी चाल 15, इसकी 35 है, तो आप इस अनुपात को काट सकते हैं, सेम दूरी का भी रहेगा 3 और 7, आप यहां से भी कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। 15 35 का अंतर आप करते 20 यूनिट 120, 6 गुना 35 और 15 हो जाता कितना, 50, 50 का 6 गुना 300, यहां से भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। 3 और 7 का अंतर लिया 4, 4 अधिक स्पीड है तो दूरी भी अधिक करी 120 किलोमीटर, ठीक है, कितनी? 120 किलोमीटर। 4 यूनिट बताती है 120 को, 1 यूनिट बताएगी 30 को, तो एक एक जीरो बढ़ा दीजिए 300 किलोमीटर। 10 यूनिट किसको बताएगी? तो दोनों ने मिलके कितनी दूरी तय की मिलने से पहले, कितनी? मिलने से पहले, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। मिलने तक का उन्होंने इतनी दूरी तय करी है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लगा हुआ है, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, कितना ध्यान रखिए। हाँ, तो इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए भैया। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे जो लगा हुआ है, हाँ जी देखिए, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। हाँ, एक आदमी अपने स्कूटर पर कुछ दूरी तय करता है, यदि वह 6 किलोमीटर प्रति घंटा ज्यादा गति से यात्रा करता है तो वह 20 मिनट जल्दी पहुंच जाता है। यदि 5 किलोमीटर प्रति घंटा कम गति से तय करता है तो वह 20 मिनट देरी से पहुंचता है। एक क्वेश्चन होता है, ध्यान रखिएगा, आप इसमें गलती कर सकते हैं, आप इसे अधिक और ज्यादा को मत भूलिए। अगर मैं कहता छाकी चाल से चलता है और 20 मिनट जल्दी पहुंच जाता है तो बात अलग थी। यहां कम गति से और ज्यादा गति से का मतलब समझ रहे हो ना, चीजें वो नहीं है जो आप सोच के क्वेश्चन को करने की कोशिश करोगे, ठीक है। तो इस चीज में आपको हिंट दे दिया, आप थोड़ी सी कोशिश करिए और फिर मैं बताता हूं किस तरीके से होगा। आंसर आप सभी का अभी तक नहीं आया, बाई ऑप्शन भी खेलने की कोशिश कर रहे होंगे बच्चे, ठीक है। जल्दी से आंसर करिए भाई, थोड़ा पानी पी लेते हैं, देखिएगा। हाँ जी, तो एक आदमी है अपने स्कूटर पर कुछ दूरी तय करता है भाई, डिस्टेंस तो हम ले लेते हैं सेम है, डिस्टेंस तो वही है भाई, डिस्टेंस क्या है जो पहले थी वही डिस्टेंस आज भी तय करनी है, डिस्टेंस बराबर डिस्टेंस हम लेके चलते हैं इस तरह के क्वेश्चन में, दूरी सेम है। मुझे बताइए अगर उसने अपनी चाल को 6 किलोमीटर ज्यादा कर दिया, मतलब मुझे नहीं पता पहले कितनी थी, एस चाल थी, उसको कितना बढ़ा दिया, एस प्लस सिक्स कर दिया, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों मैं बताऊंगा इसका आपको वो तरीका, बिल्कुल बेसिक है, बेसिक से ये रिजल्ट बना है, तो आप इस तरीके को अभी समझ लीजिए, ठीक है। थोड़ा एग्जाम वो व्यू से मैं बता रहा हूँ कैसे करना है। जब भी इस तरह का कोई क्वेश्चन आए, वो बहुत बार इस तरह का क्वेश्चन एक और भी आता है, एक जहाज है जिसने अपनी चाल और कितनी बढ़ाई कि 1500 किलोमीटर की दूरी को इतने समय में तय कर ले, ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है। देखिए मैं सारे क्वेश्चन कराने वाला हूँ, फिलहाल आप तरीका समझ लीजिए, फिर मैं जब क्लास में इस तरीके को कराऊंगा तब आपको पूरा डिटेल में कराऊंगा। अभी आप समझ के चलिए कि कैसे करना है।
आपकी स्पीड एस थी, उसको आपने छह बढ़ा दिया, एस प्लस सिक्स कर दिया, तो नीचे भी क्या रखिए सिक्स, ठीक है, जितना बढ़ाया इनटू टाइम, चाल गुना समय। तो प्यारे दोस्तों बताइए क्या हो गया, समय कितना कम हो गया, 20 मिनट कम हो गया। तो 20 मिनट है घंटे में बदलने के लिए 60 से भाग, तो ये इतना आवर हो गया। ये बताइए इधर क्या हुआ, आपने चाल को 5 किलोमीटर कम कर दिया, तो पहले जो एस थी उसको 5 कम करा तो यहां भी 5 लिखे, ठीक है। ये क्यों हो रहा है इसका पूरी डिटेल में आपको आंसर दूंगा, और आप मेरी कोई क्लास आ, कोई दिक्कत नहीं है, आप अभी ऐसे समझ लीजिए कि एग्जाम ऑफ व्यू से कैसे करने वाले हैं, ठीक है। बिल्कुल मैं इसको आंसर आप डिटेल में भी आप ये तरीका समझ लीजिए कि एग्जाम ऑफ व्यू से हम कैसे करने वाले हैं, फिर क्लास के अंदर मैं इसको डिस्कस कर दूंगा। 5 किलोमीटर प्रति घंटा कम गति से तय करें तो ठीक है, राइट है, तो 20 मिनट अधिक लगेंगे कि नहीं लगेंगे, तो चलिए बीस बट्टे सात घंटे में बदल लिया। अब काटिए भाई जो कटता है, ये कट गया, और कुछ कटता है, एस से एस कट गया, चलिएगा तो ये देखिए एस प्लस सिक्स बटे सिक्स बराबर एस माइनस फाइव बटे फाइव, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, फाइव एस प्लस तीस बराबर सिक्स एस माइनस तीस, तो एस बराबर कितना आ गया साठ, यानी कि जो वो स्पीड थी वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा थी। कितनी थी, साठ किलोमीटर प्रति घंटा उसकी स्पीड थी। अब एस की वैल्यू पता चल गई, दूरी बराबर दूरी है, किधर भी रख दीजिए, इधर रखेंगे तो ये भी दूरी आ जाएगी, इधर रखेंगे ये वैल्यू साठ, एस की वैल्यू, तो यहां से भी दूरी निकल सकती है। तो मैं यहां रख देता हूं, देखिए इसमें रखिए साठ और साठ में छह जोड़ेंगे छियासठ, यहां पे रख रहा हूं भैया, यहां पे छियासठ बटे छह गुणा बीस बटे साठ, तो ये तो तीन बार हो जाएगा, एक बट्टा तीन आ गया। छह से इसको काटिए ग्यारह, तो ग्यारह छिका छियासठ, और तीन से इसको काट लीजिए बीस बार, ठीक है। मैं कैसे काट रहा हूं आप देख सकते हैं, ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस किलोमीटर आपका आंसर है। कितना, दो सौ बीस किलोमीटर। ऐसा कोई आंसर आपको दिखाई दे रहा है तो बताइए, ए आंसर आएगा, आंसर ए आ जाएगा। कितना आंसर आएगा, ए। कितना आंसर आएगा, ए। कितना आएगा, दो सौ बीस किलोमीटर। मैं रिपीट कर देता हूं, देखिए आपने इसकी वैल्यू यहां पे रखी है साठ गुना छियासठ बटे छह, छह से इसको भाग दीजिए, ग्यारह दूनी बाईस, तो ग्यारह दूनी बाईस कितना आ जाएगा दो सौ बीस। बाईस को काटा बीस तीन साठ, तीन से इसको काटा साठ को बीस, तो ठीक है, और छह से इसको काटा तो ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस किलोमीटर। तो अगला क्वेश्चन लगाते हैं सर, अगला क्वेश्चन लगा दीजिए एक बार स्क्रीन के ऊपर।
और आप जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए कि चाल को बढ़ा रहा है घटा रहा है तो आप इस तरीके से करेंगे बिल्कुल। तो s into S plus six by six into twenty by sixty बराबर s into S minus five बटे फाइव। आपने चाल घटाई तो चाल s माइनस फाइव कर दी, पहले s थी तो s से एस फाइव कर दी, ठीक है, कम कर दिया बटे पाँच, और कितना टाइम अधिक लगने लगा बीस मिनट, तो घंटे में बदलेंगे साठ से। अब सारी कैलकुलेशन पार्ट आप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ये आपका तरीका होना चाहिए एग्जाम में, आप इस क्वेश्चन को ऐसे कर सकते हैं। और भी तरीके होते हैं, और भी तरीके होते हैं, वो भी बताऊंगा, एक और तरीका भी होगा, पर फिलहाल आप इसी को समझ के चलिए, ठीक है। फिलहाल आप इसी को लेके चल लीजिए, ठीक है। अभी हम डिटेल में नहीं जा सकते ना ज़्यादा, समय कम है। क्वेश्चन पे आ जाते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन मॉक टेस्ट का अगला क्वेश्चन सर दिखाइए मुझे भी। हाँ जी क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन को दिखा दीजिए। और एक क्वेश्चन और होमवर्क में लगवा देता हूँ। ये दो क्वेश्चन आपको कल इस, कल क्वेश्चन क्लास में कराए जाएंगे, तो ये दो क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से और क्लास के बारे में बताइए कैसी लग रही है, ठीक है। मॉक टेस्ट लगवा रहा हूँ जो UPSI में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूरे चांसेस है आपके किसी ना किसी एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। तो ये दिवाली के, दिवाली थी तो मैंने सोचा कि टॉपिक से हटके कुछ तैयारी करवा देते हैं, कुछ क्वेश्चन की कैसे एग्जाम में लगाए कैसे करे, तो ये चीज़ें मैंने लगवा दी। स्क्रीनशॉट मिल गए होंगे प्यारे दोस्तों। अरे डिलीट देखूंगा। हाँ तो प्यारे दोस्तों, तो मैं यही कहना चाहूंगा कि डेली क्लास में रेगुलर रहिए और जिसने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया वो सब्सक्राइब तीनों चीजें कर लीजिए प्यारे दोस्तों, और शेयर करके जाइएगा और ऑफलाइन कमेंट करके जरूर बताया करें आपको क्लास कैसी लग रही है। मैं वेट करूंगा आपके कमेंट का। तो चलिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सभी को हार्दिक शुभकामनाएं एक बार फिर से दिवाली की। चलिए bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।